तो अब ध्यान दीजिए, अब आप सबसे पहले इसमें पढ़ेंगे रस समीकरण मिति दोष यानी कि स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट। इसके बारे में भी आपको बताया गया है कि इसमें जो है धनायन और इसके अलावा ऋणायन, इनका जो अनुपात होता है वो हमेशा क्या रहता है, स्थिर रहता है। ये आप लोग याद रखेंगे यहाँ पर कि धनायन और ऋणायन का अनुपात जो होता है वो स्थिर रहता है रस समीकरण मिति दोष में। ये कितने प्रकार के होते हैं, ये चार प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर शॉटकी दोष। इसके लिए ध्यान दीजिए, मान लीजिए आपको यहाँ पर कोई एक क्रिस्टल दिया गया है, इस प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए ये कोई एक क्रिस्टल दिया गया है और इस क्रिस्टल में ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको जो है धनायन, इस प्रकार से इसमें धनायन दिए गए हैं, ये हो गया धनायन, इसके बाद है ऋणायन, फिर यहाँ पर धनायन और फिर यहाँ पर हो जाएगा ऋणायन। इसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा ऋणायन, इसके बाद फिर धनायन, यहाँ पर होगा ऋणायन और इसके बाद धनायन। फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए इस प्रकार से धनायन, यहाँ पर होगा ऋणायन, फिर यहाँ पर हो जाएगा धनायन और यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं ये ऋणायन हो गया। इसी प्रकार यहाँ पर हो जाएगा ऋणायन, धनायन, फिर यहाँ पर होगा ऋणायन और फिर इसके बाद यहाँ पर ये होगा एक धनायन। तो ये क्रिस्टल दिया गया है, इस क्रिस्टल में ये धनायन और ऋणायन जो है समान मात्रा में उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें जो ये धनायन और ऋणायन उपस्थित हैं, अब इन्हीं के आधार पर जो है आपको इसे समझना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर ये ध्यान दीजिए आपको एक धनायन दिया गया है, मान लीजिए यहाँ से ये धनायन जो है लुप्त हो जाए और इसके अलावा इसमें जो है यहाँ पर कोई एक ऋणायन लुप्त हो जाए, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए यहाँ से जो है एक धनायन निकल गया है और यहाँ से एक ऋणायन निकल गया है, तो इसमें एक धनायन निकला है और इसके अलावा एक ही जो है ऋणायन निकला है, यानी कि धनायन और ऋणायन दोनों जो है वो समान संख्या में यहाँ से लुप्त हो गए हैं। तो जब किसी क्रिस्टल से धनायन और ऋणायन जो है वो समान संख्या में अपने स्थान से लुप्त हो जाते हैं तो यहाँ पर ये जो रिक्त स्थान बनता है, यानी कि जो यहाँ पर ये रिक्त स्थान बचता है, इससे हम लोग बोलते हैं शॉटकी दोष। ये आप लोग याद रखिएगा कि जब किसी क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन जो है वो समान संख्या में अपने स्थान से लुप्त हो जाते हैं तो यहाँ पर जो रिक्त स्थान होता है इसके कारण जो दोष उत्पन्न होता है उससे ही हम लोग बोलते हैं शॉटकी दोष। तो वही यहाँ पर लिखा गया है कि वह दोष जो क्रिस्टल में धनायन तथा ऋणायन के समान संख्या में अपने स्थानों से लुप्त होने के कारण निर्मित रिक्त स्थानों के कारण होता है, उससे हम लोग क्या बोलते हैं, शॉटकी दोष बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा, इसमें जो है समान संख्या में धनायन और ऋणायन लुप्त होते हैं अपने स्थान से। इसके कारण जो रिक्त स्थान निर्मित होता है, इससे जो दोष उत्पन्न होता है उसे ही हम लोग बोलते हैं शाटकी दोष। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला, तो अगला यहाँ पर है इसमें फ्रैंकल दोष। इसके लिए आप ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पर ये कोई एक क्रिस्टल दिया गया है, इस प्रकार से ये क्रिस्टल है, इसमें धनायन और ऋणायन है। ध्यान दीजिए इस प्रकार से मान लीजिए यहाँ पर ये धनायन है, ऋणायन, धनायन और फिर यहाँ पर होगा ऋणायन। इस प्रकार से यहाँ पर मान लेते हैं ऋणायन है, फिर यहाँ पर धनायन हो जाएगा, इसके बाद ऋणायन और यहाँ पर धनायन। इसी प्रकार से यहाँ पर धनायन, ऋणायन, धनायन और फिर यहाँ पर है ऋणायन। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर मान लीजिए है ऋणायन, इसके बाद धनायन, फिर यहाँ पर ऋणायन और फिर इसके बाद धनायन। इस प्रकार से इस क्रिस्टल में ध्यान दीजिए यहाँ पर धनायन और ऋणायन जो है उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जो बीच वाला स्थान आपको दिख रहा है, जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपको खाली स्थान दिख रहे हैं, इन्हें हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी स्थान। याद रखिएगा इसे बोला जाता है अंतराकाशी स्थान। जो यहाँ पर ये बीच में रिक्त स्थान दिख रहा है इसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी स्थान, अंतराकाशी स्थान। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। तो मान लीजिए इसमें कोई आयन धनायन भी हो सकता है और ऋणायन भी हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए ये आयन जो है अपने स्थान से लुप्त हो जाए और अपने स्थान से जो है लुप्त होकर इस अंतराकाश में आ जाए। यहाँ पर ध्यान दीजिए जो ये अंतराकाशी स्थान था इस स्थान पर आ गया, यहाँ से ये लुप्त होकर इस अंतराकाशी स्थान में आ गया। तो इस प्रकार के दोष को हम लोग बोलते हैं फ्रैंकल दोष। याद रखिएगा अभी आपको बताया गया था कि फ्रैंकल दोष जो है आयनिक ठोसों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। तो इसमें यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें आयन जो था ये अपने स्थान से लुप्त होकर अंतराकाशी स्थान में आ गया, तो यहाँ पर जो है ये स्थान खाली हो गया यानी कि रिक्त हो गया। तो यहाँ पर यानी कि इस स्थान पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। और यहाँ से आयन लुप्त होकर इस अंतराकाशी स्थान पर आ गया है, तो यहाँ पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष। यानी कि इसमें दो प्रकार के दोष उत्पन्न होंगे, एक रिक्तिका और इसके अलावा दूसरा अंतराकाशी। तो यहाँ पर दो प्रकार के दोष उत्पन्न होंगे। इसके अलावा इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर आयन लुप्त होकर इस स्थान पर आ गया है, तो इसे हम लोग विस्थापन दोष भी बोलते हैं। याद रखिएगा इसे जो है विस्थापन दोष भी बोला जाता है। तो वही यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें बताया गया कि यह दोष जो है साधारणतया आयनिक ठोसों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इसमें लघुत्तर आयन जो है अपने वास्तविक स्थान से लुप्त होकर, ध्यान दीजिए यहाँ से आयन जो है लुप्त हो गया था, तो वही यहाँ पर बताया गया कि वास्तविक स्थान से लुप्त होकर अंतरा आकाश में चला जाता है, जैसा कि ध्यान दीजिए यहाँ पर आ गया है, जिससे वास्तविक स्थान पर यानी कि इस स्थान पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष।
और नए स्थान पर यानी कि जहां पर ये आयन आ गया है उस नए स्थान पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष। तो ये दोष उत्पन्न हो जाते हैं और इसे हम लोग विस्थापन दोष भी बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि इसमें जो आयन होता है वो एक स्थान से लुप्त होकर अंतराकाशीय स्थान में चला जाता है। तो जिस स्थान से लुप्त होता है वहां पर उत्पन्न होता है रिक्तिका दोष, और जहां पर जाता है उस नए स्थान पर उत्पन्न होता है अंतराकाशी दोष, और इसे हम लोग विस्थापन दोष भी बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगर यहाँ पर हम लोग इसमें एग्जाम्पल की बात करें तो आप बता सकते हैं कि ये दोष किसमें उत्पन्न होता है। आप बता सकते हैं यहाँ पर जिंक सल्फाइड यानी कि जेड एन एस में, इसके अलावा सिल्वर क्लोराइड यानी कि ए जी सी एल में उत्पन्न होता है, इसके अलावा ए जी बी आर में उत्पन्न होता है, इसके अलावा ए जी आई यानी कि सिल्वर आयोडाइड में उत्पन्न होता है। और यहाँ पर याद रखिएगा कि जो ये ए जी बी आर है इसमें जो है फ्रैंकल और शाटकी दोनों ही दोष उत्पन्न होते हैं, यानी कि ए जी बी आर जो है ये फ्रैंकल और शाटकी दोनों प्रकार के दोष उत्पन्न करता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। आप नोट करना चाहें तो लिख भी सकते हैं कि ए जी बी आर जो है ये फ्रैंकल और शाटकी दोनों प्रकार के दोष जो है यहाँ पर दर्शाता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला है रिक्तिका दोष। आपको बताया गया कि ये दोष जो है अन्य आयनिक ठोसों में पाया जाता है। तो इसके लिए भी आप ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई क्रिस्टल जालक है, इस प्रकार से आपको ये क्रिस्टल जालक दिया गया है और इसमें जो है अवयवी कण उपस्थित हैं। यहाँ पर जो है अवयवी कण जो है इस प्रकार से उपस्थित हैं, यहाँ पर अवयवी कण है, इसी प्रकार से यहाँ पर भी अवयवी कण उपस्थित होंगे, यहाँ पर भी अवयवी कण हो जाएंगे उपस्थित। इस प्रकार से जो है इसमें मान लीजिए यहाँ पर ये अवयवी कण जो है उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ये क्रिस्टल जालक दिया गया है और इसमें यहाँ पर जो है अवयवी कण उपस्थित हैं। तो इसमें जो अवयवी कण होते हैं ये अपने नियमित स्थान से बाहर निकल जाते हैं। मान लीजिए यहाँ से ये अवयवी कण जो है बाहर निकल गया, इसके अलावा यहाँ से कोई अवयवी कण जो है बाहर निकल गया, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये रिक्त स्थान उत्पन्न हो जाएगा और यहाँ पर ये एक रिक्त स्थान उत्पन्न हो जाएगा, यानी कि इन दोनों जगहों से जो है यहाँ पर जो है अवयवी कण बाहर निकल गए। तो जब यहाँ से अवयवी कण बाहर निकल जाएंगे तो यहाँ पर जो है रिक्त स्थान हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है स्थान खाली हो जाएगा। तो इससे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। याद रखिएगा कि जब किसी क्रिस्टल जालक से अवयवी कण जो है वो अपने नियमित स्थान से बाहर निकल जाते हैं तो जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब अवयवी कण बाहर निकल जाएंगे तो यहाँ पर इसका आयतन तो बिल्कुल वही रहेगा जो पहले था, यानी कि इसमें आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन जब अवयवी कण बाहर निकल जाएगा तो इसका द्रव्यमान कम हो जाएगा और द्रव्यमान कम होने से हमेशा घनत्व तो कम हो जाता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए घनत्व तो बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, ये सूत्र होता है, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो अगर यहाँ से अवयवी कण बाहर निकल जाएंगे तो द्रव्यमान कम हो जाएगा, और जब द्रव्यमान कम हो जाएगा तो घनत्व भी क्या होगा, कम हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि जब क्रिस्टल जालक से अवयवी कण बाहर निकल जाते हैं तो उससे जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष, और इस स्थिति में जो है यहाँ पर पदार्थ का घनत्व तो हमेशा कम हो जाता है। तो वही यहाँ पर लिखा गया कि यदि क्रिस्टल जालक से अवयवी कण अपने नियमित स्थान से बाहर निकल जाते हैं तो उत्पन्न दोष को रिक्तिका दोष कहते हैं, और इस दोष के कारण पदार्थ का घनत्व जो होता है वो कम हो जाता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला यहाँ पर है अंतराकाशी दोष। ये भी जो है अन्य आयनिक ठोसों में पाया जाता है। तो इसके लिए भी ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पर ये कोई एक क्रिस्टल जालक दिया गया है और इस क्रिस्टल जालक में जो है आपको यहाँ पर अवयवी कण दिए गए हैं। ध्यान दीजिए इस प्रकार से जो है इसमें अवयवी कण यहाँ पर उपस्थित हैं। इस क्रिस्टल जालक में जो है यहाँ पर ये अवयवी कण उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ये जो बीच में खाली स्थान दिखाई दे रहे हैं इन्हें हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी स्थान। तो जब यहाँ पर कोई अवयवी कण इस अंतराकाशी स्थान में आ जाता है, यानी कि इस अंतराकाशी स्थान में पाया जाता है अवयवी कण, तो इसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष। याद रखिएगा कि जब कुछ अवयवी कण जो है अंतराकाशी स्थान में पाए जाते हैं तो यहाँ पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष, और इसमें हमेशा घनत्व जो है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि अभी आपको बताया गया घनत्व तो बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन। ये होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो जब अंतराकाशी स्थान में यहाँ पर कोई अवयवी कण आ जाएगा तो इसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा, इस क्रिस्टल का जो है द्रव्यमान बढ़ जाएगा, और जब इसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा तो यहाँ पर इसका घनत्व भी बढ़ जाएगा। तो वही यहाँ पर बताया गया कि जब कुछ अवयवी कण अंतराकाशी स्थान पर पाए जाते हैं, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है, इस अंतराकाशी स्थान में अवयवी कण पाए गए हैं, तो ये बताया गया कि जब अंतराकाशी स्थान में अवयवी कण पाए जाते हैं तब उत्पन्न दोष जो है वो अंतराकाशी दोष कहलाता है, और यह दोष जो है पदार्थ के घनत्व को बढ़ा देता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब इसके बाद जो है हम लोग इसके सेकंड पॉइंट यानी कि जो आर एस समीकरण मिति दोष है इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।